बच जाओ हाँ बच गया क्या लेकिन कैसे सरदार आप हवा में कैसे लटक गए अबे कजुधरा सब इस मैजी की स्टाप का कमाल है मैं तो बच गया रे कजुधरा सरदार हमें भी बैठाओ न बाप कमाल समझाये क्या हुशर सरदार अरे नाराज नहों आओ बैठो अब एक पोल सी नहीं मुस्की बता गई सरदार जल्दी यहां से लिकलो नहीं तो पत्थरों से कही रास्ता बंद रहो जाए सब अपने अपना सीट बेल बात लो पत्थरों की बारिश में से जहाज लिकलने वाला है कौन से जहाज की बात कर रहे हो सरदार अबे जिस पर पैठे हो वही और कौन चलो अब पत्थरों की बारिश में भीगते हैं सरदार अब की सबात की देर है चलो महारानी सुंदरी को ये जहाज मेरा मतलब ये जादोई स्टाफ देते है और उन्हें बाग से उनके असली रूप में लाते है ठीक है तो अपने अपने सीट का बेल्ट बाद लो जहाज तेजी से उड़ने वाला है सरदार आप क्या बार बार सीट का बेल्ट बादने के लिए कह रहे हैं बच्पन से पाइलट बनने का सपना देखता था पाइलट तो नहीं बन सका लेकिन चोर जरूर बन गया अब जब हम उड़ रहे हैं तो सोचा नगली पाइलट ही बन जाता बड़ा ही दर्द भरी कहानी है सरदार आपकी रोना आ गया वैसे में बच्पन से पर धान मंत्री बनने का सपना देखा करता था जल्दी उड़ान भरिये सरदार समय निकलता जा रहा है चलो चलते हैं चल चल उड़ अबे चल रे चल उड़ सरदार क्या हो गया पता नहीं भूरा अब जहाज आगे बढ़ी नहीं रहा कहीं तेल खतम नहीं न हो गया सरदार तेल पढ़ता है इसमें हाँ तेल पढ़ता है कहां तेल पढ़ता है चल बता जब ये इस चाप जहाज बन सकता है तो क्या पता इसमें तेल भी डलता होगा हाँ हाँ सही बोला, अगर ये जहाज बन सकता है, तो इसमें तेल भी पड़ता होगा, सही पकड़े हैं सरदार, मुझसे गल्सकी हो गई, तू भी मुझे एक जड़ दे, ले अभी इतना तेज तो मैंने तुम्हें नहीं मारा, तो फिर तुमने इतना तेज क्यों मारा, मैं मौका नहीं गवाता सरदार, एक बार और कोशिस करता हूँ, देखता हूँ उरता है कि नहीं, चल उर जा जादूी स्टाफ, चल उर, अभी नहीं उर सकता ये तो वही वाला भूत है सरदार जो हमें खा गया था लेकिन पहले तो ये काफी बड़ा था लगता है ये अचानक कुपोसर का सिकार हो गया है कुपोसर तो तुम लोगों कहोगा अगर ये जादूई स्टाफ मुझे नहीं दिया तो ये जादूई स्टाफ तो तुम भी उस गुफा में से ले सकते थे तो हमसे क्यों मांग रहे हो जरूर ले सकता था लेकिन मुझे इटलर के मौसी का नाम नहीं पता था इसलिए मैं उस जादूई स्टाफ तक नहीं पहुँच सकता था जब पता चला कि तुम लोगों को भी जादूई स्टाफ चाहिए तो जादूई स्टाफ पाने के लिए मैंने तुम लोगों का इस्तेमाद और एक नई यूग की सुरुआत होगी पता नहीं सभी बिलेंज सबसे ज़्यादा सकती साली बनने का सपना क्यों देशते हैं हम ये जादूई स्टाफ तुमें नहीं दे सकते हो सके तो माफ कर देना इस ठुटकू से माफिक क्यों मागते हुँ सरदार रुको मैं इस कुपोंसर के मरीज को देशता हूँ नचनिया खास तोर पे तुम ध्यान से देशना कि कैसे मैं उस कुपोंसर को उड़ के मारता हूँ मार दिया सरदार एक मुफ्ट के सलाह देता हूँ उससे पंगा मत लिजिए अंडा टेकर से भी तेज मारता है अपने मुफ्ट की सलाह अपने पास रखो हम ये स्टाफ कभी नहीं देंगे तु ये लो नहीं ऐसा नहीं हो सकता मेरा जादू कभी खाली नहीं जाता है लेकिन अब तेरा जादू महरानी सुंदरी की जादू इस्टाफ पर काम नहीं करेगा हमें पता था कि तू ऐसी हरकते करेगा इसलिए हम यहीं आ गए स्टाफ पर जादू नहीं काम करेगा तो क्या हुआ लेकिन तुझे पर दो करेगा यह लो अरे तुम लोग जल्दी वह जादू इस्टाफ महरानी सुंदरी को दे दो मैं इसे जादा देर तक नहीं रोप सकता महरानी सुंदरी यह रहा आपकी अमानत वाओ इतनी सुन्दर महिला तो मैंने अपनी पूरी जिन्दगी में नहीं देखी क्या ये मुझे से भी सुन्दर है अबे तुम लोगों का देखा देखी हो गया हो तो कोई बजाएगा भी मुझे